बढ़ते अगली खबर की ओर। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार आज विधानमंडल के दोनों सदनों में वित्तीय वर्ष 2021 और 2022 का बजट पेश करेगी। वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना की अगुवाई में 11 बजे विधानसभा में तो विधान परिषद में नेता सदन डॉक्टर दिनेश शर्मा बजट प्रस्तुत करेंगे। योगी सरकार का यह पांचवा और आखिरी पूर्ण बजट होगा। यह सूबे के इतिहास में पहला कागज रहित बजट भी होगा। बता दें कि उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव की सरगर्मियों के बीच पेश किए जाने वाले इस बजट में सरकार अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए भी पुख्ता जमीन तैयार करने की कोशिश करेगी। लिहाजा नए बजट में युवाओं, किसानों, श्रमिकों और महिलाओं को साधने के साथ बुनियादी ढांचे के विकास को भी तेज गति देने की कोशिश होगी। कोरोना आपदा के मद्देनजर स्वास्थ्य क्षेत्र की बेहतरी के लिए खजाना खोला जा सकता है, ये लोगों का अनुमान है। बता दें कि बजट का आकार पांच करोड़ पांच लाख करोड़ होने का अनुमान है। इसे पेश करने से पहले सोमवार को सुबह कैबिनेट की मंजूरी दिलाई जाएगी कि yogi adityanath सरकार की बजट पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं और भारी भरकम बजट से जो है हर वर्ग के लोगों की उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। तो आज 2021-2022 का बजट पेश किया जाएगा। बता दें कि कार्यकाल का ये आखिरी बजट होगा, क्योंकि आगे विधानसभा चुनाव है, यानी कि 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसको लेकर अब अंदाजा ये भी लगाया जा रहा है कि सीएम योगी की तरफ से कुछ अलग से जो जमीनी स्तर से जुड़े लोग हैं उनके लिए कुछ अलग तरीके का तोहफा होगा, क्योंकि 22 में चुनाव है, जिसके मद्देनजर रखते हुए सरकार कुछ नौजवानों को रोजगार और किसानों के लिए फायदे की बात कर सकती है, क्योंकि आने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी में बीजेपी जोरों शोरों से जुड़ चुकी है। आज जो बजट पेश होगा उस पर हर वर्ग के लोगों की उम्मीद है, हर वर्ग के लोग उस पर उम्मीद जता रहे हैं कि आखिर इस भारी भरकम बजट में क्या होगा। अब ये तो 11 बजे ही साफ हो पाएगा, क्योंकि जिस तरीके से निगाहें टिकी हुई हैं तो ये 11 बजे ही स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर इस बजट में क्या है, क्योंकि बजट का पिटारा जो है 11 बजे खुलेगा।
बढ़ते अगली खबर की ओर। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath रविवार को केरल के कासरगोड में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के लिए भारतीय जनता पार्टी की विजय यात्रा में शामिल हुए और जनसभा को संबोधित किया। सीएम योगी ने जनसभा को संबोधित करते हुए लव जिहाद के मुद्दे पर केरल सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने केरल की वाम मोर्चा सरकार पर प्रहार करते हुए आरोप लगाया कि वह राज्य में लव जिहाद पर रोक लगाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठा रहे हैं। सीएम योगी ने कहा कि वर्ष 2009 में केरल उच्च न्यायालय ने जहां की यहां सरकार का ध्यान लव जिहाद की ओर आकर्षित किया था, फिर भी केरल सरकार लव जिहाद के खिलाफ कोई कानून नहीं बना पाई, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बना दिया है।